यह एक्जिट गया लेफ्ट देखे मिरर में अच्छे से देखके दीरे दीरे और बाहर आ जाना तो यहां लेना इधर जाना है तो चलो फाइनली ड्राइविंग पार्ट बहुत दिन बात कुछ सिखा रहा हूं ड्राइविंग में और आज की वीडियो का टॉपिक है राउंड अबाउट यानि की गोल चक्र पर गाड़ी कैसे चलानी होती है अब शूरू कर रहा हूं प्रक्टिकल डेमेंस्ट्रेशन बट उससे पहले एक बार ड्राउन शोट्स देखो तो गाड़ी तो चलो आप कंटीनू करते हैं तो देखो ऐसा है लेफ्ट में चला होगी अब माननों आप इस साइड से आए ठीक है किसी भी गोल चक्र पर कम से कम कितने तीन दो कट उसके अनावा मिलते हैं यानि टोटल तीन एक्जिट मिलेंगे टोटल फिर उससे ज्यादर चाल पांच छे अगर दिल ली है तो और भी जिल जादर निल जाथे हैं तो अब मालनों आप इस साइड से आ ठीक है मैं यह माल मूर मैं आरा हूँ ठीक है मैं परेज्श लेकर आ तो अब एक केस करके लेकर चलूँगार सपोस्जिब मगे पहले एक्ट में जा रहा है तो मुझे यहां क्या ऐसे नियों तीन सेकेंड वाना प्लिंग करवा कि दे दिया और मैं यहां चला लिया ठीक है यह था फर्स्ट केस अब मानलो मुझे सेकंड एक्जिट लेना है एक चीज बताता हूं मानलो सेकंड एक्जिट लेना है उसमें से एक माइनस कर दो उस कट तक आप सरकल के अंदर चलोगे एक्जामपर देता हूं सेकंड एक्जिट लेना है ठीक है अंदर के तो यहां आप मुझे ऐसे थोड़ा टेड़ा आना है बिल्कुल सीधा नहीं जा सकते क्योंकि यहां से गाड़िया आ रही है ठीक है यह गाड़िया आ रही है तो मैं मुझे थोड़ा से टेड़ा चलना पड़ेगा क्योंकि यह गाड़िया मेरे नज़िक आते जारी है तो मुझे थोड़ा राइट इंडिकेटर देगे और यह गाड़िया मुझे अंदर लेकर आनी है और पहले एक्जिट तक मैं सरकल के पास चलोगा मैं बाहर में आउगा अब जो कि मेरा अगला पट है यहाँ अब मुझे लेफ्ट इंडिकेटर देखे देखके आराम से देखके और ऐसे जाना है यह तरीका है अब यहाँ मैं गाड़ियां प्लांट कर देता हूं यह तुमागूँगा यहां से अब मालो सेकंड के बजाए मुझे थर्ड लेना ह थारड में से मायनस किया, कितना है? दो, तो मुझे exit number 2 तक circle के अंदर चलना है, मतलब बिल्कुल इसके पास, यहां मैं आया, तेड़ा चला, right indicator दिया, अंदर चलूँगा, अंदर चलूँगा, second exit होगा, यहां तक मैं अंदर चलूँगा, अब मुझे left indicator देखे, और ऐसे पहलें लेना है यानि सीधे तो मैं फर्स्ट एंदर ही चलोंग राइट इंडिकेटर दें इस तक मैं से फुर्स्ट टक अंदर चलोंगा और शेकैंड से आना पूर लेफ्ट इंडिकेटर देंके बहाँ आ टीक है यह तरीक है उप लंगे उसका दिखाता हूं आगे भी था यार कट्ट माफाल तुम यहां कुसा ही देखो जैसे आपने मेरे ड्रोन शोट्स में देख लिया जिस भी एक्जेट में जाना हो यानि सेकंड नमबर थर्ड नमबर फॉर्थ नमबर उसमें से एक माइनस कर दो कर दिया लेटस आपको फॉर्थ एक्जिट में जाना था एक माइनस किया कितना है तीन तीसरे एक्जिट तक आप सरकल के अंदर-अंदर चलो भिया थीक है फॉर्थ लेना है थर्ड तक अंदर-ंदर चलो Circle के और जैसे ही White नहीं पता है, Gross यहां पे मिरे खाल से मिल स्टीन िहीं है तो मैं Second लेके दिखाते हूं ठीक है इन तों मैं Right इंडिकेटर हुए R जार की तो सर्कल लेहां जिए मतें भांद हैं यह तरीका होता है मैं बाते घुमाता नहीं हूँ सिंपल तरीके मैं बता रहा हूँ सिंपल तरीके से आपको समझ भी आएगा एक आदा और मैं यूटन लेके दिखा देता हूँ हलांकि यहां पर कम था थोड़ा चांसिस कम थे चलो फिर दिखाऊंगा यूटन एक तो यहां पर यूटन काफी दूर-दूर है नजदीक नहीं है आई थिंक यह है है इस इस आई कॉल पर्फेक्ट यूटन थोड़ा जल्दबाजी में लेना होता है क्योंकि जो पीछे से वीकल आ रहे हैं वो थोड़े तेज है तो मैं निचार मेरी वज़े से वो स्लोड़ाउन हो जाए अब मालो मुझे फॉर्थ लेना है अगर है तो थर्ड थर्ड थीक है तो सेकेंड एक्जिट तक मैं अंदर चलूँगा राइट इंडिकेटर दे दिया यहां पर blind sports भी काफी होती है तो थोड़ा ध्यान रखना अब मैं अंदर जाओंगा सर्कल के इंडिकेटर दे के थर्ड लेना है तो सेकेंड तक अंदर फर्स्ट गया फर्स्ट गया ना यह सेकेंड गया अब मुझे थर्ड लेना है सेकेंड जैसे ही गया लेफ्ट देखें दीरे दीरे भार आजाओ मिरर में देखते देखते यहां थोड़ा आराम से काच में इसलिए देखना होदा है क्योंकि टर्न के उपर और ब्लाइंड स्पोर्स गेट होते हैं तो आपको वीकल वैसे नहीं दिखेंगे कभी स мощ में पूरा दिख जाएगा नहीं नहीं दिखते हैं टर्न के ऊपर ब्लाइंड स्पोर्स बहुत ज्यादा क्रे c होती है यहां पर यूटन लेकर फिर से चलते हैं अब मैं फोर्थ लेकर दिखाऊंगा जो मैं मतलब मेरा ओविसली राइट लेकिन मैं हैंसे नहीं जा सकता तो 3rd कक मैं सर्कल के अंदर या थोड़ा लेकि गाड़ी जैसे मैंने बताया थहारिक देखे भार देखके अंदर ठीक है ये मेरा ओंद रहेगा पहला गया और यह दूसरा एक्जेट कि फॉर्थ तो वही हो जाएगा दूसरा गया अब मुझे थर्ड लेना है ठीक है तो सेकिंड हो गया अब लेफ्ट देखे दीरे दीरे देखके बाहर आ जाओ यह तरीका होता है राउंड आबाउट्स पे चलाने का कर दो है अब है अब है अब है अब है कि वहां एक और गोल चेक करें वहां भी बता देता हूं अगर लेकर आयो ना तसली करके लेकिशाओंगा आप अब है कि अब है कि अब है कि अब है आई थिंक ड्राइविंग सीरीज में सारे पार्ट बन गए अगर कुछ बचा हो तो बता देना लेकिन जीतने हो सकते थे ना मैंने सारे बना दिये नहीं आगे एक और गोल चक करें कि अब है कि अब है कि अब है कि अब पर से लिए नी पड़ेगी बना नीचे से थो राउंड अबाउट कट हो जाएगा सिंपल सा फंडा था जैसे मैंने बता दिया था जो भी एकजिट लेना हो एक माइनस कर दो उसमें से और उस एकजिट जो रिजल्ट आए आपका उस कट तक आपको सरकल के अंदर अंदर चलना है अपना राइट इंडिकेटर देखें चलो आ गया यहां पर चार है ना मैं फोर्थ लेके दिखाऊंगा आपको ठीक है मैं फोर्थ अगर ले रहा हूं तो मैं एक माइनस के त्ас स्वाव थी तेक मैं अंहले चलूंगा तो यहां ले ना इधर जाना है तो एक तो गलूत ले रहा तो तो तीन तक अंहल चलना मैं पहला गया दूसरा गया और ये तीसरा गया मैं वापिस मतलब उसी लेन में जा रहा हूँ तीन गया अब तीसरा जाते हैं लेफ्ट देगे अपनी लेन में आजाओ लेफ्ट में ये होता है एट एक दो बिना गोल चक कर पर घुमाई यूटर ले रहा है गलती राइट लेना फिर लेफ्ट से मेरी गाड़ी के आ आ ते दूसरी गलती और तीसरी गलती देख भी रहा है फिर इदर गलती करके भी अपनी गलती ना मानना है ज़िजा आएगा वैसे गोल चकर कुछ ज्यादा बड़ी दिक्कत नहीं है उसमें बस यही होता है वीकल देखते नहीं देखते क्यों नहीं है मिरर में क्योंकि blind sports create होती है क्योंकि घुमाओ पर गाडियां होती है इस वीडियो ड्राइविंग के बारे में कोई और प्रॉलम हो कुछ ना समझाए तेन लेट में नो मैं देखूंगा अगर उसके उपर वीडियो नहीं बनी होगी तो अलमेक इट एंटिल नेक्स वीडियो सो मच खतम टाटब बाए बाए जब टेनल या कोई माल लो अंडर प्रीज आता है तो भाई पर यह जो बेज यह जो भी होता है तो हम कंट्रोल कर ही नहीं पाते हैं जो भी कार एंथूसियास्ट होते हैं जो नौक सुननी है आप गाड़ी की तो सुन नहीं सकते है है तो हम होर्न सुनते हैं बाएक का तो क्या है सांड्स जाती है लेकिन गाड़ी में हम अलस उन्टे तो मुझे तो अच्छा लगते हैं तो फट्शा बच्काना बेहेवियर है लेकिन ठीक है कभी कवार्टी के